फिल्म 13 इंतजार 24 नवंबर को रिलीज हो रही है फिल्म में अरबाज खान और सनी लियोनी लीड रोल में है हाल ही में फिल्म प्रमोशन के दौरान अरबाज खान ने मीडिया से बात फिल्म के साथ ही उन्होंने अपने और एक स्वाइप मलाइका अरोडा के रिलेशनशिप पर भी बात की एक सवाल के जवाब में अरबाज ने कहा मैं और मलाइका 18 साल से ज्यादा वक्त तक साथ रहे हमारा तलाक हो चुका है लेकिन हम आज भी अच्छे दोस्त हैं बता दें कि दोनों ने इसी साल माई में तलाक लिया था फैमिली की तरह है मलाइका अरबाज ने मीडिया से बात करते हुए कहा मलाइका आज भी मेरे लिए फैमिली की तरह है हमारा एक बेटा अरहन जिसकी परवरिश की जिम्मेदारी हम दोनों पर है दूसरी शादी करने के सवाल पर अरबाज ने कहा दूसरी शादी के लिए मेरे पास वक्त नहीं है एक सवाल का जवाब देते हुए अरबाज खान ने कहा मैं इस वक्त फिल्मों को प्रोड्यूस करने में बीजी हूँ मैंने प्रोड्यूसर के और पर दबंग सीरिज की फिल्में और डॉली की डॉली प्रोड्यूस की है अगले साल मैं दबंग टीन की शूटिंग करने वाला ही रही शादी की बात तो दूसरी शादी करने के लिए अभी मेरे पास वक्त नहीं है सनी लियोनी के साथ काम करने को लेकर अरबाज ने कहा सनी के साथ काम करने में मज़ा आया अगर मुझे दुबारा उनके साथ काम करने का मौका मिला तो मैं जरूर करूँगा सनी एक अच्छी कलाकार है उन्होंने कहा कि दबंग टीन की कहानी के हिसाब से जरूरत पड़ी तो वे सनी लियोनी को भी फिल्म में चांस दे सकते हैं डायरेक्टर राजीव वलिया की फिल्म 13 इंतजार 24 नवंबर को रिलीज हो रही है इस फिल्म अरबाज और सनी के अलावा सलिल अंकोला, सुदाचंदरन, आरे बबर भी लीड रोल में है फिल्म का ट्रेलर और एक आद गाना भी रिलीज हो चुका है